दोस्तो मासिक धर्म एक ऐसी समस्या है जो कि अगर किसी महिलाओं को अगर एक बार ना आए तो उस महिला को बहुत ज्यादा डर बना रहता है दोस्तों जिन महिलाओं के मासिक धर्म आते हैं उन्हें कभी-कभी या तो आने से पहले या जाने के बाद में उनके पेट में दर्द होता है, सर में दर्द होता है और कमर में दर्द होता है दोस्तो कभी-कभी महिलाओं के अन्यमित मासिक धर्म भी आना चाले हो जाते हैं जैसे कि समय पर नहीं आपाते हैं या तो समय के कुछ दिन पहले आ जाते हैं या समय के कुछ दिन बाद भी आते हैं दोस्तों ये बहुत ही ज्यादा हमारे शरीर के उपर इफेक्ट डालता है लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं एक ऐसे जबर जस्त घरेली नूस्खा लेके आया हूँ जो कि अगर आप मेरे बताय अनुसार इसे दिन में सिर्फ तीन बार ही इस्तेमाल कर लेंगे तो आपकी मासिक धर्म जैसी गंभीर समस्या जैसे की मासिक धर्म का ना आना किसी कारण बस मासिक धर्म रूक जाना या मासिक धर्म समय से पहले आना या समय के बाद आना आपके मासिक धर्म आने पर सर में दर्द रहना कमर में दर्द रहना इत्यादी जैसी गंभीर समस्याओ से बहुत ही असानी से च्छुटकारा दिला देगा तो दोस्तों बने रहे इस वीडियो के साथ दोस्तों सात captiv fi वीडियो को लाइक कर दीजी और इस हैनल को सब्सक्राइब करके बेल गुना दूध ले और उसके बाद से हम इसमें next ingredient इस्तेमाल कर लेते हैं वो है दोस्तो कच्चा हल्दी ये आपको बहुत ही असानी से मिल जागा दोस्तो इस कच्चे हल्दी में बहुत ही परचूर मात्रा में कुछ विटामिन्स पाय जाते हैं जो कि आपके मासिक धर्म जैसी समस्याओं को ठीक करने में मदद करते हैं दोस्तो इसकी तासीर बहुत ही ज्यादा गर्म होती है तो दोस्तो इसके लिए आपको क्या करने है कि आपको लेने एक इतना बड़ा सा हल्दी का टूकड़ा और इसे पीस कर बहुत ही अच्छी तरह से पेष्ट तयार कर लेने हैं दोस्तो यहाँ पर मैंने पहले से ही इस हल्दी को पीश कर पेष्ट तयार किया हुआ है दोस्तो अब हम क्या करते हैं कि हम इस पीशे हुए हल्दी को थोड़ी सी मातरा में यानि की एक या दो चमच की मातरा में इसमें अपने दूध में ही मिला लेते हैं दोस्तों मिलाने के बाद से इसे बहुत ही अच्छी तरह से घोल कर यानि कि मिक्स करके तयार कर लेते हैं दोस्तों जब ये कच्चा हल्दी और दूध मिलकर तयार हो जागा तो इसकी तासीर बहुत ही ज्यादा गर्म हो जागी दोस्तो इसके बाद से हम क्या करें कि हम इसे दीन में दो बार यानि कि सुबह साम और आपकी मासिक धर्म बहुत ही ज्यादा देर से रुख चुकी है तो आप इसे दो पहर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं तो दोस्तों आपको इतने ही मात्रा में और दिन में तीन बार अगर आप तीन से चार दिन तक इस्तेमाल करेंगे तो आपकी मासिक धर्म जैसी गंभीर समस्या से बहुत ही असानी से छुटकारा मिल जागा तो दोस्तो ये थी मासिक धर्म की कुछ जानकारियां दोस्तो अगर आपको जानकारी अच्छे लेगे तो इस वीडियो को लाइक कर दिजी और इस वीडियो को सभी लोगों के साथ सेयर कर रहे दोस्तो ऐसे ही मौतवपूर जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को लाइक कर दे तो दोस्तो हम आपसे मिलेंगे नए वीडियो में तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद